नमस्कार आप देख रहे हैं बिहानुज और मैं हूँ आपके साथ विसाल चोहान और बढ़ते हैं खबरों की और इस वक्त की बुलेटिन में हम सुर्वात करेंगे अरारिया की खबरों से अरारिया में बाढ़ को लेकर परभारिस सचीव केके पाठक ने डीम, एसपी और विभाग के अधिकारियों के साथ समिक्छा बैठक की आत्मन हॉल में आयोजित इस बैठक में परभारिस सचीव ने जीले में बाढ़ में ध्वस्त पूल, पुलिया, ग्रामिन सडकों और राहत से समधी जनकारी लिए केके पाठक ने नेशनल हाईवे और अन सडकों पर सुचारों रूप से आवा गवन सुरू करने के लिए कई निदेश भी दिये इस मौके पर अररिया डीम बैजनात यादव ने परभारिस सचीव को जीले में बार से विच्छती का विश्तित ब्योरा दिया अब आपको आप मेरे को साइंटिविक पाठाओ मुझे बार अगली ख़बर मोतिहारी से आ रही ही थे आपको बता दे मोतिहारी के चोड़ा दानों में समान काम समान बेतन को लेकर बिहार शी एवं परखान कारेल के पर बिहार राज शिच्छक संघर्षम नमे समीती के अगन चुमी नारों के साथ आवाज बुलंद की गई सभा में कई सिस्कों ने सरकार के खिलाफ भुकार भरी कि समान कम समान बेतन और सर्थ जल्द लागू किया जाए हमारी मांगे जो है जायज है और इसको लेकर हम रहेंगे इस अंदोलन के माज़ें से बिहार सरकार को चेतान देना चाहता हूँ कि बिहार में हमारे जो भी सिक्षक है सिक्षक साथी को समान कम समान बेतन समान से वासरत अगर नहीं देते हैं लागू नहीं करते हैं तो मैं बिहार सरकार को अपनी चटानी एकता से इस बिहार की गधी से हटा कर रहूंगा और हटा कर दम लूंगा मोतिहारी के सुगाولी में भारती उवा कॉंग्रेस के बैनर तले बिहार परदेश उवा कॉंग्रेस के महा सचीव,ժ्रोफेसर अखलेश इदेयाल के मिनित्रित में सहर के चौधरी चरंथ सी गुलंबर कोडिहार चौक पर उन्नौ बलतकार पीर्टों के साजिस के तहट मारने के खिलाब उतर पर्देश के ताना साही एवं रेपिष्टो को सरच्छन देने वाले मुख मंत्री योगी आदित तिनात का पुतला धन किया गया पर्देश महा सचीव ने योगी सरकार पर निशाना सात्तिवे कहा कि 2017 का मामला है सीविया जाज कर रही है और 34 बार पिर्दो के परिवार वालों के द्वारा उस्तम नियाले के दरवाजे को खटकटा है लेकिन ताना साही सरकार के आगे नियाले भी नतमस्तक है हमारे सीमा पर जो जवान मर रहा है पोस्त प्रक्षित कव रहेंगे निश्ची तरूप से यह देश यह पुकार रहा है और हम मांग करते हैं कि निश्ची तरूप से एक कूलगूप सिंगर जैसे बिधाय का अबलंब इस्थिभा होना चाहिए और वैसे बिधाय को हासी पी सुझा होनी चाहिए यहां मांग करते हैं पाटली पूतर बिश्वेदाले में ब्याप्त अराजकता और असनातक के छातरों की शीट बढ़ोत्री की मांग को लेकर छातर जेडियू नालंदा दुवारा बिहार सरीप के अस्पताल चौक पर पाटली पूतर बिश्वेदाले के कुलपती डॉक्टर गुलाब चन इस मौके पर छातर जेडियू के जिला ध्य धनचय कुमार ने देव ने कहा कि आज पाटली पूतर बिश्वेदाले में अराजकता का महौल कायम हो गया है असनातक में नमांकन ब्यापक पेमाने पद्धानली की जा रही है उन्होंने कहा कि बिहार के 20,000 से अधिक छातर च् के दौरान प्रेट से टकरा गई और पलट गई इस हदसे में दो दर्जन लोग घायल हो गए है घटना मंजौला थाना चेतर के मंजौल गडपूरा पत्थ पर जैमंगला गड़ के निकट की है पताया जाता है कि गडपूरा थाना चेतर के एकंबा निवासी बिनोध याद कर रही है कि सिमर्या जा रहे थे जलाने के लिए फिर क्या हुआ है तो वह कि बस पलट गया बस हम लोग धायल हो गए कि तुम्मा से जा रहे थे गड़्यारी सिमर्या इसके बीच्वाइब बस और टेक कारद रहें से इस सला इधर से उदर के पिपल्स पावर के बैनर तले आज वीर कुमर्शी चौक पर उन्नाओं में हुए बलतकार की घटना और हत्याओं में सामिल भाजपा से निलंबित बिधायक कुल्दीप सेंगर की खिलाप आकरोस मार्च निकाला गया साथ पिडित और पिडित परिवार की मिर्टकव की आत्मा की सांती के लिए केंडर मार जला कर उन्हें सर्धानली दी गई इस मौके के कारकरम के नित्रित कर रहे दादा ठाकूर ने कहा कि वीते 18 साल से कुल्दीप सेंगर का पूरा परिवार अपराद में सनलिप्त रहा है कुल्दीप सेंगर बलातकारी है 18 साल से वीवार चल रहा है पिडित परिवार के साथ 14 साल से मुकदमा है उस पर कुल्दीप सेंगर पर बलातकार का लेकिन अभी ते कोई कारवाई नहीं है अब जो भी बयान देगा उसकी हत्या करा देंगे कुल्दिप फेंगर और लोग क्या कानून नाम की छीर नहीं दा गई है हम लोग फासी की सजा की मांग करते हैं अगर सरकार और कानून फासी की सजा देने में नाकाम्याब अगर होती है तो हम कुल्दित सेंगर को सरेहाम गोली मारेंगे और पिडिता को नियाग किला कर रहेंगे पटना एम्स में एन एमसी बिल के बिरोध में सिनियर और जुनियर रेजिडेंट डॉक्टर से निकाला गया कंडल मार्च कहा जब तक इन एमसी बिल वापस और सुधार नहीं ले होगा तब तक जारी रहे गाई है बिरोध वहीं अगली कवर मोतिहारी से आ रही है तो आपको बता दे मोतिहारी के छटावनी थाना छेटर अंदर गत एड़वोकेट लिखा मारूती कार से 84 बोतल सराव कैसीनो प्राइड ब्रांड हरियाना निर्मित के साथ मारूती कार जब्त कर लिया गया है वहीं सराव तसकर भागने में सफल रहा यहां बताते चले कि छटावनी स्पेक्टर मुकेश चंदर कुमार सराव कारवारियों के खिलाप अभ्यान छेड़ रखा है बिगर दिने करांतिकारी ओँ अजाद मन्च के संयोजग दीपक कुस्वाह की मौत ट्रक दुरघटना में हुई थी जिसको लेकर सुकरवार के दिन रालोजपा के रष्टी अध्याच उपेंदर कुस्वाह ने सोरग गये करांतिकारी ओवा अजाद मंच के संयोजक दीपक कुस्वाह के पैतरी गौन जाकर दचनी घोगा में परिवार के सद्यस्यो दीपक कुस्वाह परिवार और उनके पीता से मिलकर संतावन दियें साथ ही हर संभब मदद की अस्वासन भी दिया घटना की जाज करवाने की बाद कही साथ ही घटना अस्तल का भी निरिछन किया इस मौके पर महागटवंदन के पूर परत्यासी व्रिजेश कुमार कुस्वाह ने कहा कि करांतिकारी दीपक कुस्वाह की मित्यू और समय होने के व्यक्तिगत तोर पर मुझे बहुत बड़ी सद्मा लगा है एबन पार्टी को एक सच्चा करकरता होने का भी गम है सुनकर बहुत ही दुख हुआ जिस दिन इनकी मौत हो गई एक्सिदेंट हो गया और अचानक से हम लोगों के बीच से चले गए उस दिन भी पार्टी की मिटिंग के हां पार्टी के काजकर्मों में भी इनकी दंतर सक्रियता रखती थी समाज के बीच भी काफी पाचान इन्होंने थोरे दिनों में बना ली थी रातें समाजी कायों में लगे रहते थे आन्दुलन में लगे रहते थे उनकी आन्दुलन का मडिमा मरिक गवा कि कि इस एलागे में विकास के कई काम दो Meat वहर तरह से पार्टी के रिए इस वक्की बुलेटिन में इतना ही देखते रहें बिहानुष मुझे देजिए इजादत नमस्कार